नमस्कार, आप सभी का स्वागत है ONLY NEWS NATION में। बड़ी खबर आ रही है किसान आंदोलन को लेकर। किसान आंदोलन को लेकर जो विदेशी किसानों के समर्थन में उतरे थे, आज किसान आंदोलन पर विदेशियों की बड़ी साजिश का भांडा फूट गया है और सरकार ने भी एक्शन ले लिया है। जी हां, भारत के खिलाफ ग्लोबल साजिश को समझिए। ग्लोबल साजिश, फार्मर प्रोटेस्ट के अंतर्राष्ट्रीयकरण की पूरी कहानी। दिल्ली की सीमाओं पर पिछले 70 दिनों से चल रही किसान आंदोलन का अंतर्राष्ट्रीयकरण हो चुका है और अब इस आंदोलन का रिमोट कंट्रोल भारत के दूसरे देशों को शिफ्ट हो गया। और यही नहीं, देशों में अब इस आंदोलन के को नियंत्रण किया जा रहा है। ब्रिटेन की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्लाउडिया को वेब किसान आंदोलन को लेकर ब्रिटिश संसद में बहस कराना चाहती हैं। इसके लिए लेबर पार्टी की संसद क्लाउडिया वेब एक सिग्नेचर कैंपेन भी चलाया। क्लाउडिया का दावा है कि सिग्नेचर कैंपेन को अब तक एक लाख से ज्यादा लोगों ने इसको समर्थन दे चुके हैं। आज हम कुछ तस्वीरों पर बात करेंगे। इसमें पहली तस्वीर रियाना की है, जो AMERICA की मशहूर पॉप सिंगर है। दूसरी तस्वीर स्वीडन की पर्यावरण कार्यकर्ता यानी ग्रेटा थनबर्ग की है और तीसरी तस्वीर एडल्ट फिल्म इंडस्ट्री में काम कर चुकी AMERICA की एक मॉडल मिया खलीफा की है। दुनिया की इन तीन बड़ी शख्सियतों में इतनी असामान्यताएं हैं कि इन्हें किसी एक विषय पर साथ देखने के बारे में पहले सोचा भी नहीं जा सकता था, लेकिन किसान आंदोलन पर इन तीनों को एक साथ ले आया गया और इससे ये बात साबित हो गई कि इस आंदोलन के पीछे बहुत बड़ी ताकत का हाथ है। ये ताकत कितनी बड़ी है और इसकी साजिश कितनी खतरनाक है, इसका पूरा एक चिट्ठा हमारे पास है। ये छह पन्नों का एक डॉक्यूमेंट है और इस डॉक्यूमेंट में भारत को किसान आंदोलन के नाम पर बदनाम करने का पूरा प्लान लिखा हुआ है। आप चाहे तो इसे भारत के खिलाफ विदेशी ताकतों की साजिश पत्र भी कह सकते हैं। छह पत्रों के इस डॉक्यूमेंट में क्या लिखा है, आज हम आप आपको जानना चाहिए। सबसे पहले इस दस्तावेज के दूसरे पन्ने पर लिखे उस एजेंट एक्शन प्लान के बारे में जानिए। इसमें लिखा है कि 4 और 5 फरवरी को बड़ा ट्वीट ट्वीट अभियान चलाया जाएगा और ये अभि, अभियान ट्वीट स्टॉर्म नाम से होगा। फिर लिखा है 13 और 14 फरवरी फरवरी को विदेशों में भारतीय दूतावास और सरकारी संस्थानों के आसपास बड़े प्रदर्शन किए जाएंगे, यानी ये भी पहले से ही तय था। 26 जनवरी को भारत और विदेशों में सड़कों पर विदेशों में सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करना है, ये भी इनमें लिखा है। और इसमें ये बात भी साबित होती है कि 26 जनवरी को दिल्ली में हुई हिंसा सहयोग नहीं बल्कि एक प्रयोग था। भारत के बड़े उद्योगपतियों की कंपनियों और दफ्तरों के बाहर प्रदर्शन करें, ये भी इस दस्तावेज में लिखा हुआ था। दस्तावेज में ये भी बताया गया है कि किसान आंदोलन में हिंसा हिस्सा लेने के लिए आप आप क्या करें। लोकतांत्रिक मूल्यों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है। जी हाँ, 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के मौके पर देश की राजधानी दिल्ली में क्या हुआ था आप सब जानते हैं। तब भारत के लोकतांत्रिक मूल्यों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई थी और इस साजिश पत्र से पूरी तरह स्पष्ट हो जाता है कि ये सब अचानक नहीं हुआ, बल्कि इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश थी और ये साजिश अब भी भारत के खिलाफ काम कर रही है। AMERICA की पॉप स्टार रियाना रियाना एक रियाना और एनवायरनमेंट एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग और मिया खलीफा के बाद अब ब्रिटेन की एक member of parliament Claudia Webbe किसान आंदोलन को लेकर ब्रिटिश संसद में बहस कराना चाहती हैं। इसके लिए लेबर पार्टी सांसद क्लाउडिया वेब ने एक सिग्नेचर कैंपेन भी चलाया। क्लाउडिया का दावा है कि सिग्नेचर कैंपेन को अब तक एक लाख से ज्यादा लोग समर्थन इसका दे चुके हैं। इसलिए अब किसान आंदोलन का मुद्दा ब्रिटिश पार्लियामेंटों में बहस के योग्य है, क्योंकि यूके की संसद के निर्णयों के मुताबिक एक लाख से ज्यादा लोगों का दस्तखत वाला अगर पिटीशन संसद में बहस योग्य हो जाता है। ब्रिटेन के एक सांसद ब्रिटेन की एक सांसद क्लाउडिया वेब ने ट्विटर पर दावा किया है कि भारत में लाए गए कृषि कानूनों के खिलाफ एक लाख हस्ताक्षर हो चुके हैं और ब्रिटिश ब्रिटेन की संसद में भी इस पर बहस होगी। यानी भारत के खिलाफ जो विदेशी ताकतें अब काम कर रही हैं वो अब धीरे-धीरे एक्सपोज होने लगी हैं। ब्रिटेन में ये नियम है कि अगर किसी भी मुद्दे पर एक लाख से अधिक लोग लोग उस पर जुड़ जाते हैं तो इस पर वहाँ वहाँ की संसद में वहाँ पर बहस होती है। वहाँ पर इस सिग्नेचर कैंपेन का गुरचरण सिंह नाम का एक व्यक्ति है, व्यक्ति ने शुरू किया था। इस व्यक्ति ने ब्रिटेन ब्रिटेन की सरकार से भारत के किसानों की सुरक्षा और प्रेस की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने की मांग की। कुल मिलाकर भारत को बदनाम करने के लिए ये ऑनलाइन कैंपेन शुरू किया गया।
ब्रिटेन विदेश के मंत्री, विदेश मंत्री एस जयशंकर का ट्वीट देखिए। भारत के खिलाफ चलाए जा रहे इस इंटरनेशनल प्रोपेगेंडा पर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि भारत को निशाना बनाकर चलाए जा रहे अभियान कभी सफल नहीं होंगे। हमें खुद पर विश्वास है, हम अपने दम पर खड़े हो रहेंगे। भारत इस साजिश को कामयाब नहीं होने देगा। यानी दिल्ली की सीमाओं पर पिछले सत्तर दिनों से चल रहे किसान आंदोलन का अंतर्राष्ट्रीयकरण हो चुका है और अब इस आंदोलन का रिमोट कंट्रोल भारत से दूसरे देशों में शिफ्ट हो गया है और इन्हीं देशों से अब इस आंदोलन को नियंत्रण किया जा रहा है। किसान आंदोलन एक प्रोपेगेंडा बनकर अब रह गया है। ये ठीक उस मार्केटिंग स्ट्रैटेजी की तरह है जिसमें किसान आंदोलन एक प्रोपेगेंडा बनकर रह गया है और इस प्रोपेगेंडा को बड़े-बड़े सेलिब्रिटी, इसको, सेलिब्रिटी ये ठीक उसी मार्किंग मार्केटिंग स्ट्रैटेजी की तरह हो गया है जिसमें किसान आंदोलन एक प्रोडक्ट बन गया कर रह गया और इस प्रोडक्ट को बड़े-बड़े सेलिब्रिटी एंडोर्स कर रहे हैं, यानी इसका प्रचार कर रहे हैं। या यहाँ बता दें कि जब कोई सेलिब्रिटी किसी प्रोडक्ट का प्रचार करता है तो उसे मार्केटिंग की भाषा में प्रॉफिट मेकिंग स्ट्रैटेजी कहते हैं। गणित में गणित में कोण यानी एंगल का एक सिद्धांत होता है। आपने भी शायद इसके बारे में पढ़ा होगा। इसमें जब कोई रेखा आप, अपने एक सिरे को स्थिर रखकर घूमती हुई अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है तो इसे ही कोण कहते हैं। और हमें लगता है कि कृषि कानूनों के खिलाफ शुरू हुए किसान आंदोलन का कोष भी बदल गया है और आप चाहें तो इसे विषम कोण भी कह सकते हैं। यानी जब परिस्थितियां विषम यानी खिलाफ होने लगती हैं तो विषम कोण बनता है। किसान आंदोलन भारत के खिलाफ ऐसा ही कोण बनता हुआ नजर आ रहा है और इससे खुश होने वाले लोगों को आज आपको पहचानना चाहिए। क्या है पूरा मामला, इसके लिए आपको ये समझना होगा कि पिछले 24 घंटों में क्या-क्या हुआ। तो पिछले 24 घंटे में ये बात पूरी तरह स्पष्ट हो गई है कि किसान आंदोलन का रिमोट कंट्रोल भारत के दूसरे देशों के पास पहुंच चुका है और इसे आप कुछ ट्वीट्स के जरिए समझ सकते हैं। पहला ट्वीट AMERICA की मशहूर पॉप सिंगर रियाना का, जिन्होंने भारत में प्रदर्शन स्थलों पर इंटरनेट सेवाएं बंद करने से जुड़ा एक आर्टिकल शेयर करते हुए लिखा कि इसके बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं। उन्होंने किसान, किसानों के आंदोलन के समर्थन में हैशटैग फार्मर प्रोटेस्ट पर भी ट्वीट किया।
ट्विटर पर रियाना के 10 करोड़ से ज्यादा फॉलोअर्स हैं और 2012 में फोर्ब्स ने रियाना को दुनिया की चौथी सबसे ताकतवर सेलिब्रिटी माना था। इसमें सबसे अहम बात यह है कि जब वो किसी कंपनी या उनके प्रोडक्ट को एंडोर्स करने के लिए कोई पोस्ट करती हैं तो उन्हें इसके बदले में 3 करोड़ 27 लाख रुपए मिलते हैं। अब आप समझ सकते हैं कि ये किसान आंदोलन का समर्थन क्यों है। ये, ये किसान आंदोलन के समर्थन से ज्यादा असल में एक मार्केट, मार्केटिंग स्ट्रैटेजी का हिस्सा है, जिसमें किसान आंदोलन का प्रोडक्ट बनकर, किसान आंदोलन एक प्रोडक्ट बनकर रह गया है। यहाँ एक चीज समझने वाली बात यह भी है कि रियाना का जन्म AMERICA में नहीं बल्कि बॉब, बारबाडोस में हुआ था, जो प्र-, प्रशांत महासागर के कैरेबियन द्वीप पर स्थित है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि बारबाडोस ने भारत से कोरोना वायरस को की 2 लाख वैक्सीन की मांग की है और भारत किसी भी पल ये वैक्सीन ब-, बारबाडोस को भी भेज सकता है। सोचिए, रियाना के देश को भारत एक तरफ वैक्सीन भेज रहा है और दूसरी तरफ रियाना भारत के खिलाफ किसान आंदोलन को एंडोर्स कर रही हैं, यानी उसका प्रचार कर रही हैं। दूसरी तरफ अ, स्वीडन की एक पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग का है। इस ट्वीट में ग्रेटा ने लिखा कि हम भारत के-, में किसान आंदोलन के साथ एकजुट जुटता के साथ खड़े हैं और सबसे अहम ग्रेटा ने भी वही आर्टिकल शेयर करते हुए ट्वीट किया जिस आर्टिकल को रियाना ने भी शेयर किया था। ग्रेटा थनबर्ग दुनिया भर में जलवायु परिवर्तन को लेकर जागरूकता फैलाने के लिए जानी जाती हैं और इसके लिए उन्होंने AMERICA के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की भी आलोचना की थी। लेकिन, अ, हमारा सवाल यहाँ ये है कि ग्रेटा थनबर्ग को ये पता है कि किन, कि किसानों का उन्होंने समर्थन किया है, वही किसान सीमित संसाधनों की वजह से भारत में पराली जलाकर प्रदूषण फैलाते हैं और पिछले दिनों किसानों ने सरकारों के सामने ये मांग रखी थी कि पराली जलाने पर कोई कार्रवाई के नियम को खत्म कर देना चाहिए और सरकार ने किसानों के दबाव में आकर ये मांगे मान भी ली थी। अब यहाँ पर दो अहम बातें हैं कि पहली तो ये कि अगर ग्रेटा थनबर्ग इन सब के बारे में जानती हैं तो पर्यावरण के लिए उनका प्रेम क्या झूठा दिखावटी है? आपकी क्या राय है इस सवाल पर हमें जरूर बताएं। और दूसरी बात ये कि अगर उन्हें किसी जानकार उनकी अगर उनको किसी इस चीज की जानकारी नहीं है तो फिर उन्हें बिना रिसर्च किए इस आंदोलन पर किसानों का के प्रति अपना समर्थन कैसे दे दिया? इन दोनों बातों को समझने के बाद गंभीर सवाल ये भी उठता है कि फिर क्यों ना ये माना जाए कि किसानों के आंदोलन को मिल रहा ये समर्थन सोची समझी रणनीति का हिस्सा है, पूरी तरह प्रयोजित है और पूरी मार्केटिंग कंपनियां अपनी कमाई और भारत की बदनामी के लिए ग्रेटा थनबर्ग और रियाना जैसी सेलिब्रिटियों का इस्तेमाल कर रही है। रियाना और ग्रेटा की तरह AMERICA की एक मॉडल खलीफा भी इसमें इसमें पीछे नहीं रहे। उन्होंने किसान आंदोलन के समर्थन देते हुए एक ट्वीट किया कि भारत में मानव अधिकार उल्लंघनों पर क्या चल रहा है। उन्होंने नई दिल्ली के आसपास के इलाकों में इंटरनेट काट दिया है। भारतीय किसानों के प्रति मिया खलीफा का की इतनी हमदर्दी दिखा दिखावटी क्यों है? इसे आप 2015 के में उनके द्वारा किए गए एक ट्वीट से समझ सकते हैं। इस ट्वीट में उन्होंने लिखा था कि वो भारत की जमीन पर कभी पैर नहीं रखना चाहेंगी। सोचिए, जिस व्यक्ति को कल तक भारत से इतनी नफरत थी, उसके मन में किसानों के लिए आज प्रेम कैसे उमड़ सकता है? भीड़ को बनाया गया प्रोपेगेंडे का हिस्सा। जी हाँ, मार्केटिंग की भाषा में समझे तो अब किसी मुद्दे पर समर्थन जुटाने का का ये नया तरीका बनकर रह गया है। जैसे कोई सेलिब्रिटी किसी ब्रांड को एड, एडवर्टाइज करता है, ठीक वैसे ही अब सेलिब्रिटी इसका इस्तेमाल इस्तेमाल ऐसे मुद्दों के लिए भी होने लगा है जिसमें भीड़ को उस प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनाया जाता है, जिसकी डोर मुट्ठी भर लोगों के हाथों में होती है। किसान आंदोलन के साथ भी कुछ ऐसा ही होता हुआ नजर आ रहा है। आंदोलन जब शुरू हुआ था तब इसका मकसद था कि कृषि कानूनों को रद्द करना, लेकिन जिस दिन से इस आंदोलन ने झूठ के हाईवे पर चलना शुरू कर दिया, उस दिन से ही इस आंदोलन ने अपने रास्ते से भटक गया और 26 जनवरी को इस भटके हुए आंदोलन का असली चेहरा भी हम लोग देख चुके हैं। आज की परिस्थिति से सम, समझे तो किसान आंदोलन का ना सिर्फ अंतर्राष्ट्रीयकरण हो चुका है, बल्कि इस आंदोलन पर पैसों की बरसात हो रही है। मार्केटिंग कंपनियां इस आंदोलन को अच्छा दिखाने के लिए बड़े पैमाने पर काम कर रही हैं और ठीक वैसे ही जैसे स्वास्थ्य खराब होने के खराब जैसे स्वास्थ्य खराब के लिए जैसे स्वास्थ्य के लिए खराब माने जाने वाले प्रोडक्ट का भी इसी तरह प्रचार किया जाता है। जैसे ये प्रोडक्ट आपकी ज़िंदगी बदल देते हैं, लेकिन जब आप इन प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं तो इन कंपनियों का की पोल खुल जा पोल खुल जाती है। आज भारत सरकार की तरफ से भी इस पर एक बयान जारी किया गया है। इसमें लिखा है कि हम अपील करते हैं कि इस तरह के विषयों पर प्रतिक्रिया देने से पहले तथ्यों पर का पता लगाया जाए।
और इन इन मुद्दों पर अच्छे से समझा जाए। सोशल मीडिया पर सनसनीखेज हैशटैग लगाने पर कमेंट करने का लालच ना ना तो पूरी तरह से सही है और ना ही जिम्मेदार, जिम्मेदाराना है, खासकर तब जब ऐसा जब ऐसा जाने माने और अन्य लोग करते हैं। ये बयान सरकार की तरफ से आया है कि मुट्ठी भर लोगों को फायदा पहुंचाना पहुंचा रही ये मार्केटिंग कंपनियां आज आज आपको उन कंपनियों के बारे में बताएंगे, कंपनियों की क्रोनोलॉजी से को बताएंगे जिसको आज आपको समझना चाहिए, जो मुट्ठी भर लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए काम करती हैं। दुनिया भर में ऐसी लाखों कंपनियां हैं जो लॉबिंग का काम करती हैं, यानी कंपनियां किसी परछाई की तरह होती हैं जिन्हें आप अदृश्य ताकत भी कह सकते हैं। ये ऐसी कंपनियां हैं कि किसी एक विषय पर हजारों लाखों लोगों की भीड़ इकट्ठा करती है और उस विषय पर लोगों का ध्यान खींचना खींचा जाता है और ऐसा करने के लिए वो करोड़ों रुपए खर्च करती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2019 में AMERICA में लोगों के पास लोगों का ध्यान अपनी नीतियों और विषयों की तरफ आकर्षित करने के लिए लगभग पच्चीस हजार करोड़ रुपए इस मार्केटिंग में लग, के लिए लगाए गए थे। अब आप समझ सकते हैं कि व्यापार कितना बड़ा है। इतिहास में हुई कुछ गलतियां, जी हाँ, हमारे इतिहास में भी बहुत बड़ी गलती है। इस विषय पर भी हम लगातार आपसे आपसे सावधानी करते हुए हम इस पे बात करना चाहते हैं। हमने कभी भी अपनी जिम्मेदारियों से बचने की कोशिश नहीं की और आज भी आपके लिए महत्वपूर्ण रिसर्च निकाल कर लाए हैं जो आपको इतिहास में हुई गलतियों के बारे में बताएंगे और आप ये समझ पाएंगे कि क्यों भारत सदियों तक गुलाम बना रहा। इसे आप कुछ उदाहरणों से समझे। पहला उदाहरण जयचंद का जयचंद का ऐसा कहा जाता है कि जयचंद ने दिल्ली की सत्ता के लिए लालच में पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ मोहम्मद गौरी का साथ दिया था और वर्ष वर्ष एक हज़ार एक सौ बानवे में ताई ताई तराइन के दूसरे युद्ध में मोहम्मद गौरी ने अपनी सेना देकर पृथ्वीराज को हरा दिया था। जयचंद को लगता था कि उसने मोहम्मद गौरी की मदद करके दिल्ली की सत्ता में अपनी कील ठोक दी, लेकिन उसकी ये सोच गलत साबित हुई और युद्ध जीतने के बाद मोहम्मद गौरी ने राजा जयचंद को ही मार दिया। दूसरा उदाहरण राजा राजा मानसिंह का ले लो। पंद्रहवीं सदी में जब महाराणा प्रताप भारत को आज़ाद कराने के लिए दर दर भटक रहे थे और देश के मुगलों ने से बचाने की कोशिश कर रहे थे, तब उस समय राजा मानसिंह ने मुगलों के साथ जाकर खड़े हो गए खड़े हो गए थे। वो मुगलों की सेना के प्रमुख थे और आमिर में राजा भी थे। वर्ष पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़े लड़े गए हल्दी घाटी के युद्ध में राजा मानसिंह मुगल सेना के सेनापति भी बने थे और तब महाराणा प्रताप ने राजा मानसिंह को मारकर उन्हें उनकी गद्दारी की सजा दे दी थी। तीसरा उदाहरण मीर जाफर का, यानी मीर जाफर संयुक्त बंगाल का पहला नवाब था, जिसने 1775 में पहली युद्ध रियाज उद दौला को, को हराने के लिए ब्रिटिश INDIA कंपनी की मदद ली थी। यानी मीर जाफर भारत के खिलाफ जाकर अंग्रेजों की गोद में बैठ गया था। इस इस इससे मीर जाफर वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर से 60 तक 1760 तक बंगाल का नवाब बना रहा। लेकिन जैसे ही अंग्रेजों ने उसका, उसके साथ वही किया, अंग्रेजों ने उसके साथ वही किया जो उसने अपने लोगों के साथ किया था। मीर जाफर को हटाने के लिए अंग्रेजों ने एक और आक्रमणकारी का सहारा ले लिया, जिसका नाम था मीर कासिम। मीर कासिम वर्ष 1760 से लेकर तिरसठ के बीच अंग्रेजों की मदद के से ही बंगाल का नवाब बन गया था। लेकिन मीर कासिम जब तक समझ पाता उसे अंग्रेजों अंग्रेजों का साथ देकर गलती की थी, तब तक उसको गलती की थी तब तक उसे भी मार दिया गया था अंग्रेजों ने। मीर जाफर और मीर कासिम जैसे शासकों की वजह से ही भारत गुलामी की बेड़ियों में फंसता चला गया। लेकिन आंतरिक मामलों में बाहरी ताकतों से मदद लेने पर ये प, ये परंपरा नहीं रुकी है अभी तक। इसी तरह ग्वालियर के राजा जायजी राव सिंधिया ने 1876 की क्रांति के दौरान अंग्रेजों का साथ दिया था। उनकी सेना और अंग्रेजों की सेना ने रानी लक्ष्मीबाई के खिलाफ युद्ध किया, जिसमें लक्ष्मीबाई वीरगति को प्राप्त हुई। युद्ध के बाद अंग्रेजों में सिंधिया को ग्वालियर का महाराजा होने की मान्यता दी। यानी इतिहास के पन्नों में दर्ज ये घटनाएं बताती हैं कि जब भारत में आंतरिक मामलों में विदेशी ताकतें घुसपैठ हुई है, तब तक भारत को सिर्फ नुकसान हुआ है। यहाँ पर मैं बस आपसे ये पूछ सवाल करना चाहती हूँ, क्या आप भी मानते हैं कि जब जब भारत में विदेशों की घुसपैठ हुई है तो हमारे किसी भी आंदोलन में तब भारत को नुकसान हुआ है कि नहीं? क्या है आपकी राय, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में आगे बने रहने के लिए वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।
मैं Manas Mishra, the news ocean का मैनेजिंग डायरेक्टर, आपके लिए एक ऐसी पत्रिका पहली बार आई है जो सिर्फ सच दिखाएगी।
कृषि कानूनों पर मचा है घमासान, हो रही हैं मनगढ़ंत बातें। मैं अंकित मिश्रा, पढ़िए मेरा आर्टिकल इस मैगजीन में फैक्ट के साथ।
यूपीएससी के एस्पायरेंट समझे हर मुद्दों को गहराई में जाकर के। इस नए लेख में आपको मिलेगा नए संसद भवन के निर्माण से संबंधित सारी जानकारी।
मैं विशाल यादव, आप तक आप लोगों ने हमें टीवी पे देखा, लेकिन अब हमारे लेख आपको दिखेंगे इस मैगजीन में।
मैं Ranjeet Prasad, reporter the news ocean. हम आपको दिखाएंगे किसान आंदोलन के बीच में जिहादी कांड।
सब्सक्राइब करें the news ocean, खबरों का समंदर।